दिली अंसियार समेत पूरे उत्तर भारत में ठंड और कोहरे प्रोदूशर का ट्रिपल अटैक देखने को मिल रहा है दिली अंसियार का EQI लेबल खतानाक शेड़ी में पहुच गया है वहीं यूपी के के इलाकों में ठंड और कोहरे ने कहर पर पाना सुनू कर दिया है कोहरे के कारण विजबिल्टी काफी कम हो गई है सडकों पर गाडिया रिंग ने लगी है देखे दिली अंसियार समित पूरे यूपी में ठंड और कोहरे का आसर दिखने लगा है कोहरे के कारण visibility काफे कम हो गई है जिससे दाहरों के रफतार पर ब्रेक लग गया कोहरे के साथ हवा में घुला जहर बेगहतरनाक इस्तर तक पहुँच गया है दिली में production इस्तर लगतार गंभीर स्रेनी में बना हुआ है दिली के 20 से ज्यादा इलाकों में AQI level 400 के पार पहुच किया है गुरुवार के सुबभी दिली NCR के जो सुब़ा है वो पूरी तरह प्रदूशन वा कोहरी की जो चादर है उसकी लपेट में आपर दिखाई दे रही है इसको स्मोग कहा जाएगा फॉग प्लस पॉलुशन का जो असर है दिली के आब होवा की अरियम बात करें तो 400 से उपर गंभीर श्रेणी में दिली का पॉलुशन लेवल बना हुआ है दिली में 30 से ज्यादा इसे इलाके हैं जांगीरपूरी है विवेक वियार है दिली उनिवरसिटी है इन तमाम इलाकों में एक्यूआई लेवल 400 के पार यानि गंभीर श्रेणी में बना हुआ है यह दिली में लगातार दूसरा दिन है जब गंभीर श्रेणी में एक्यूआई लेवल है यह सड़क आप देख रहे हैं पूरी तरे स्मॉक की चादर में सड़क यहां पर लेपी नजर आ रही है बूरे रंग की जो चादर है चुकि कोहरे के साथ में पॉलूशन भी है वहां जो है अभी तक अपनी लाइट्स जिला करके सड़क पर सफर कर रहे हैं क्योंकि विजिबिलिटी पर भी इस स्मॉक की चादर के सलते फरक पड़ा है अक्षर धाम मंदिर पूरी तरे स्मॉक की चादर की लपेट में मंदिर पीछे की तरफ भी इखाई नहीं दे रहा है ऐसे में मौसम विबाक का कहना है कि अगले दो से तीन दिन इसी तरीके से पॉलूशन का इस्तर बना रहेगा वही नौईडा में मौसम का डबल अटेक देखने को मिल रहा है यहां पॉलूशन के साथ-साथ कोहरे की मार से लोग परिशान है नौईडा में एक्वाई 400 के करीब पहुँच गया है सेक्टर बासट का एक्वाई 389 और सेक्टर एक का एक्वाई 335 सेक्टर 116 का एक्वाई लने के लिए मजबूर हैं दूसरी तरफ जो बड़ी बड़ी अगर इमारतों की बात की जाए तो इमारते पूरी तरीके से नदारत नजर आ रही हैं पॉलूशन और कोहरे के चलते विजबलिटी कम होने से इमारते पूरी तरीके से नदारत नजर आ रही है खास तोर पर ख पूल को लेकर और गाडियों की जादा संख्या होने को लेकर पोलुशन के बढ़ने की तरफ इसारा लगातार करता है। वहीं आगरा ताजनगरी में च्छाए कोहरे ने वाहरों के रफतार कम कर दी आगरा हाइवे पर पर्राठा भरने वाले वाहर धीमी गती से चलती हुए दिखाए दिये। ताजनगरी आगरा में सर्दी का पहरा कोहरा दिखाई दिया और इस कोहरे ने पूरे सहर को अपनी जद में ले लिया। मैं आपको दिखा देता हूं कि कि सरीके से आज सर्दी का आला में हलकेल की हवा भी चल रही है लेकिन इसके बाप जूद यह देखा जा रहा है कि कोहरा बहुत ज्यादा है और अभी तो थोड़ा सा मोसम खुल गया है लेकिन अगर कुछ समय पहले की बात की जाए तो ऐसा देखा गया था कि जो बाहान है वह अपनी काली की लाइट चालू करके ही आगे बढ़ पा रहे हैं और बिल्टी बहुत ज्यादा कम हो गई थी और ऐसा देखा गया कि जो लोग अब तक सर्द कपले नहीं निकाले थे अब आज के कोरे को देखकर उन्होंन के गाजयबाद के ट्रांस हिंडन एरिया की है वाहनों की रफतार बहुत है धीमी हो गई है सडकों पसनाटा चाया हुआ है लोग अपनी गाडियों की फॉक लाइट जलाकर चल रहे हैं बरेली में कोहरे के कारण विजबिलिटी काफी कम हो गई है कोहरे से हाइवे पर वाह पूरी तरीके से ढख चुकी है और कोहरे की वज़े से जो बाहन सो से उबर की रफतार पगड़ते थे अब वह सतर से असी की स्वीप नजर आ रहे हैं इसी के साथ साथ रात में भारी कोहरे के कारण कुछ ट्रेक वाले रोड पर रुग गये थे जो आप धीरे-धीरे यहां उनने किस कदर कोहरा है कि विजिबिल्टी जो है 300 से 400 मीटर दूर का नजर आना बंध हो चुका है और यही बज़े है कि जो लोग है तो वो अब उनकी जो पहियों की रफतार थी वहानों के उनके वो थम चुकी है वही कानपूर में सर्दी की शुरुवात के साथ ही कोहरा शुरू हो गया सुबा से ही आसमान में कोहरा धुन्द देखने को मिला जिसके चलते सुबह घरों से निकलने वाले लोग काफे दिकुत्तों का सामना कर रहे हैं सर्दीया सुरू होने के साथ साथ कोहरे का कहर भी देखने को मिला है जैसे जैसे सर्दीया बढ़ रही है आसमान में धुन्द और कोहरा भी चाने लगा है आज कानपूर के आसमान में सुबह से ही कोहरा चाया हुआ है जिसकी वज़े से तमाम रह गिये जो सुबह यात्रा करने के लिए निकले उन्हें दिक्कतों का सामना भी करना पड़ा इसके अलावा तमाम और रिंग वाकर्स जो टहले के लिए निकले थे इस तरीके से धुंद चाही हुई है इस सरदी में पहली बार इस तरीकी का नजारा देखने को मिला है क्योंकि अभी तक अपेच्छाक्रत सर्दी नहीं पढ़ रही थी और अब दीरे दीरे सर्दी पढ़ना शुरू हुई है तो ऐसे में यह कोहरा आगे आने वाले दिनों में और अधिक देखने को मिल सकता है वहें फ्रोजबाद में शेहरी और ग्रामिन शेत्रों में सुबसुबए घना कौरा चाया रहा जो लोग कल तक समाने कप्रों में देख रहे थे आज से उन्होंने गरम कप्रे पहनने की शुरुआत कर दी पाड़ी लाखों में हुई बारिस क दरसल मौसम की ऐसी हालत हिमालेट शेत्र में एक्टिव वेस्टर्न डिस्ट्रिबिन्स की विज़स से हुई है ऐसे में देली समेथ पूरे उति भारत की हवा की हालत दम घोटू सी हो गई है टीम न्यूस स्टेइग